सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल बटन दबाकर ऑल को ऑन कीजिए मेरे Latest वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Thank you.
Hlo Friends, आज मैं आपके साथ मोस्ट ब्यूटीफुल और trending bell sleeve design share करूंगी, जिसके लिए हम सबसे पहले अपनी स्लीव की कटिंग करेंगे। जो इस स्लीव की लेंथ रखे रहेगी वो हम एल्बो तक रखेंगे। एल्बो से ऊपर इसकी लेंथ होनी चाहिए। तो जहाँ पर मैंने साढ़े नौ इंच की ये स्लीव की कटिंग करूँगी और हाफ इंच मैंने ऊपर से छोड़ा है और हाफ इंच नीचे से। तो जहाँ से जो लेंथ रखेगी वो साढ़े नौ इंच रहेगी। उसके बाद जहाँ से हम साढ़े सात इंच आर्मो रखेंगे अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग, और आगे से जो मूरी है वो साढ़े पाँच इंच है। देखिए, जैसे हम सिंपल अपनी स्लीव की कटिंग करते हैं वैसे इसकी कटिंग करेंगे, जहाँ से और ऊपर से जहाँ से हम ऐसे शेप देंगे फ्रंट के लिए। जी देखिए, इसकी लेंथ रखे रहेगी साढ़े नौ इंच। आगे इसमें हम सात इंच की वेल ऐड करेंगे। तो उसके लिए जैसे जहाँ पर मैं सात इंच की वेल इसमें ऐड करूँगी तो उसके लिए हमने तीन से चार इंच कपड़ा ज़्यादा लेना है। तो जहाँ पर मैंने ये दस इंच कपड़ा ज़्यादा लिया है, ये देखिए सात इंच लेंथ है और कपड़ा मैंने दस इंच लिया है, यानी कि तीन इंच एक्स्ट्रा। इसको हमने इस तरह से डबल फोल्ड कर लिया है। जी देखिए, ऐसे जी सारा कपड़ा दस इंच है और ये डबल फोल्ड है। और जहाँ से इसकी कटिंग करेंगे, जी देखिए इस तरह से हमने इसे कट कर लिया है, जहाँ से इसकी ओपन साइड है। और इसे हम एक बार और फोल्ड करेंगे ऐसे। जी देखिए, इस तरह से हमने कपड़े को फोल्ड कर लिया है। जहाँ से इसकी दोनों साइड से बंद साइड है और जहाँ से इसकी फोर लेयर है। जी देखिए, उसके बाद इसे हम एक बार और फोल्ड करेंगे और ऐसे इसकी आठ लेयर हो जाएंगी। अब उसके बाद हमने जहाँ से जैसे मेरे पास जो मूरी है स्लीव की वो साढ़े पाँच इंच है, तो उसका हाफ हम जहाँ पर ढाई इंच का निशान लगाएंगे। ये देखिए जहाँ से जो हमारी जो बंद साइड है, देखिए इस तरह से ये सारी बंद साइड है हमारे पास जहाँ से, तो जहाँ से हम ढाई इंच का निशान लगाएंगे ऐसे। जी हम ढाई इंच का ही लगाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगाएंगे। और आगे जो लेंथ है बेल की वो हम सात इंच रखेंगे। इस तरह से हम राउंड में घुमाते हुए सात इंच का निशान लगाएंगे। जी देखिए इस तरह से हमने सात इंच का निशान लगा लिया है। ये बेल आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब उसके बाद जहाँ से हम नीचे से जहाँ से इसकी कटिंग करेंगे, उसके बाद नीचे से हम एक इंच एक्स्ट्रा कटिंग करेंगे, क्योंकि हाफ इंच हमारा ऊपर भी जाएगा और हाफ इंच हम नीचे से भी फोल्ड करेंगे। तो इसके लिए हमने जी एक इंच ज़्यादा रखते हुए इसे कट कर दिया है राउंड में। देखिए इस तरह से हमने कट कर दिया है। और ऐसे जी हमारी दोनों स्लीव के लिए जे वेल की कटिंग हो चुकी है। ये देखिए इस तरह से इसकी कटिंग होगी राउंड में। ये देखिए, और ये दूसरी स्लीव के लिए है। अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम अपनी स्लीव की जैसे नॉर्मल फिटिंग करते हैं वैसे हम इसकी फिटिंग करेंगे। और इस सिलाई को डबल करेंगे। अब उसके बाद जो हमने बेल्ट की कटिंग करी थी, अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। जी देखिए जी ऊपर से सीधी साइड है तो ये रॉन्ग साइड है। तो सबसे पहले हम जहाँ से इसे इस तरह से टर्न करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। देखिए इसे मैं सीधी साइड से टर्न कर रही हूँ क्योंकि इसके ऊपर हम लेस लगाएंगे।
जी देखिए इस तरह से सिलाई लगाने के बाद मैंने जी ब्लैक कलर की जिग जैग लेस ली है जो हम इसके ऊपर लगाएंगे सेम धागे के साथ। जी देखिए इस तरह से राउंड में लगाते जाएंगे। इस सारी बेल के ऊपर हम इसी तरह से इस लेस को अटैच करेंगे। और जहाँ से हम लेस को इस तरह से फोल्ड करते हुए इसको जहाँ से पक्का कर देंगे। ये देखिए इस तरह से लेस लग चुकी है। अब जहाँ से हम इसे अपनी स्लीव के साथ अटैच करेंगे, जी देखिए इस तरह से हम सीधी साइड से ऐसे पकड़ेंगे और इसको इस तरह से इसके बीच स्लीव के साथ ऐसे मिलाते हुए इसके ऊपर स्टिच लगाएंगे। जी वाली बेल आपने खींच कर नहीं लगानी, जितना आप लूज़ रख कर लगाओगे उतना ही अच्छा है। खींच कर लगाएंगे, लगाएंगे तो ये बेल थोड़ी बढ़ सकती है, तो हम इसे इस तरह से थोड़ा ढीला रख कर लगाएंगे और ऐसे ही राउंड में सिलाई लगाते जाएंगे। और इस सिलाई को हम डबल करेंगे जहाँ से, और बाद में इसके ऊपर हम इंटरलॉक कर देंगे। अब हम स्लीव को सीधा करेंगे। जी देखिए इस तरह से जी हमारी स्लीव बनकर रेडी हो चुकी है। इसकी फ्रिल बहुत ही फिनिशिंग के साथ अटैच हुई है। जी देखिए आजकल ये वाली स्लीव काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो और बनाने का सिखाने का तरीका भी अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को आगे ऐसी स्टिचिंग की वीडियोस देखने के लिए। इससे अलावा आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है।
इसके साथ जो कुर्ती का डिज़ाइन बनाया है मैंने वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके साथ भी मैंने ये लेस को अटैच किया है और ब्लैक कलर के बटन लगाए हैं। जी देखिए पहनने के बाद ये स्लीव ऐसे नज़र आएगी। Thank you, thanks for watching, bye, take care.